Good morning and welcome to Study IQ my dear friends. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you are doing good. आज सेकेंड March 2021 है। आज का मंत्र है यस I can. जब हम छोटे बच्चे थे उस टाइम पर हम सब अपने आप को सुपर हीरोइंस या फिर सुपर हीरोज मानते थे, लेकिन बहुत सारे लोग जाने अनजाने में हमारे जीवन में ऐसे आए। कई बार कोई पेरेंट्स ने, कई बार टीचर्स ने, कई बार दोस्तों ने हमें ये बता दिया कि आप सुपर हीरो नहीं हैं, और हमने उस बात को मान लिया। और तब से हमारा जो आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है, जो हमारी कैपेसिटी है, उन कैपेसिटीज़ को हम भूल गए और हम उस बात पर यकीन करने लगे कि हमारे अंदर वो क्षमता नहीं है। बट वे सारे लोग जो हैं वो गलत थे। आपका जो मानना था जब आप बच्चे थे, दैट वाज एब्सोल्युटली राइट कि yes I can, yes I am a super hero, yes I am a super heroine. हम सब के अंदर वो यूनिक पोटेंशियल है, राइट? और अगर आपको पता है कि आपका यूनिक पोटेंशियल क्या है, then tell yourself yes I can. अपने आप पर यकीन करें और उस चीज़ में आगे बढ़ें। You will be successful and more healthy, more happy as well. आज हमारे टेबल के ऊपर काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, लेकिन उससे पहले डियर फ्रेंड्स, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो study iq एक कंप्लीट ऑनलाइन स्मार्ट कोर्स लेकर आया है। इसके सब्जेक्ट्स आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, कोर्स के फीचर्स भी आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। You can download the PDF and go through it, या फिर द बेस्ट इज़ कि आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। हमारे स्मार्ट कोर्स के साथ जुड़ी हुई सारी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे मोबाइल ऐप के ऊपर से मिल जाएगी। लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook as well. कल जो मैंने आपको प्रश्न पूछे थे उनके आंसर्स आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। आज का पहला प्रश्न है, म्यांमार के एम्बेसडर टू यूनाइटेड नेशंस कौन है? कौन सा ऐसा लेयर है जिसने मार्स को प्रोटेक्ट किया था? सोलार विंड की जो एक स्ट्रिपिंग इफेक्ट होती है, सोलार विंड की वजह से जो तबाही होती है, तो साइंटिस्ट्स का मानना यह है कि मार्स में एक ख़ास प्रकार का लेयर था। वो लेयर कौन सा था? हिमाचल प्रदेश का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने स्लो स्नो लेपर्ड के साथ जुड़ा हुआ एक प्रोजेक्ट जो है इसकी शुरुआत किस साल में की थी? जॉनसन एंड जॉनसन की एक सिंगल डोज कोविड वैक्सीन जो है इसको एक देश ने अप्रूव किया है, वो देश कौन सा है? और लास्ट में है इटाली का एक सिटी है पॉम्पी। पॉम्पी जो है वो बॉइलिंग लावा में जो लावा रस है उसके तहत पूरा जो है वो बर्बाद हो गया। ये लावारस 79 एडी में हुआ था। तो ये किस माउंटेन की वजह से हुआ था? चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। आज का पहला जो टॉपिक है, this one is about Pakistan, India, terrorism, FATF. FATF यानी कि financial action task force. Financial action task force में 39 मेंबर देश हैं और ये पेरिस में बेस्ड है। पेरिस में इसका एचक्यू यानी कि हेडक्वार्टर है। एफएटीएफ ने यह तय किया है कि पाकिस्तान को फिलहाल ग्रे लिस्ट में रखा जाएगा। इंडिया तो चाहता है कि पाकिस्तान को एक और सीवियर लास्ट और सबसे नीचे एक लिस्ट है, कैटेगरी है, that is black list. Black list से ऊपर है ग्रे लिस्ट। तो फिलहाल पाकिस्तान एक लंबे टाइम से ग्रे लिस्ट में है और भारत तो चाहता है कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में रखा जाए, लेकिन फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने यह तय किया है कि पाकिस्तान को और कुछ महीनों के लिए ग्रे लिस्ट में रखा जाए। एफएटीएफ ने पाकिस्तान को तीन महीनों का वक्त दिया है कि तीन महीनों के अंदर आपके जो कमिटमेंट्स हैं, पाकिस्तान को 27 पॉइंट्स दिए गए थे बाय एफएटीएफ, और ये 27 पॉइंट्स को अचीव जब पाकिस्तान करेगा तब जाकर शायद पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में से निकाला जाए। लेकिन पाकिस्तान ने यह बताया कि कोविड नाइन्टीन और ये सारे प्रॉब्लम्स की वजह से वो अपने जो 27 पॉइंट्स हैं वो अचीव नहीं कर पाया है। इनफैक्ट पाकिस्तान ने बाकी सारे पॉइंट्स, लगभग 24 जितने पॉइंट्स जो हैं वो पाकिस्तान ने अचीव कर लिए हैं, लेकिन सबसे बड़ा, सबसे डेंजरस कुछ पॉइंट्स हैं जिसमें टेरर फाइनेंसिंग, तो टेरर फाइनेंसिंग वाले पॉइंट्स जो हैं ये पाकिस्तान ने अचीव नहीं किए हैं। एफएटीएफ के प्रेसिडेंट का नाम है मार्कस प्लेयर्स, और मार्कस ने ये बताया है, मिस्टर मार्कस प्लेयर्स ने ये बताया है कि तीन ये जो रिमेनिंग पॉइंट्स हैं आउट ऑफ 27, इनको आपने सिर्फ पार्शियली एड्रेस किया है, तो इनको थरोली आप एड्रेस करें, उसके बाद आपको ग्रे लिस्ट में से निकालने की जो एक प्रोसेस है या फिर इसके बारे में सोचा जा सकता है। तो दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें जो पाकिस्तान को करनी पड़ेगी वो ये हैं कि टेरर फाइनेंसिंग के साथ जुड़े हुए जो केसेस हैं ये एक्यूरेट हों, ये इफेक्टिव हों, डिसयूएजिव हो, यानी कि एक प्रॉपर रिजल्ट दुनिया के सामने या फिर एफएटीएफ के सामने पाकिस्तान को रखना पड़ेगा। This is point number one कि जो केसेस चल रहे हैं टेरर फाइनेंसिंग या फिर टेरर फंडिंग को लेकर, उसमें एक सॉलिड रिजल्ट, सिर्फ एक मेकअप नहीं कि सिर्फ एफएटीएफ को दिखाने के लिए, इंप्रेस करने के लिए नहीं, जेन्युइनली ग्राउंड वर्क कुछ होना चाहिए।
दूसरी चीज़, फाइनेंशियल सैंक्शंस, वे सारे टेररिस्ट्स या फिर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के खिलाफ जिनको यूएन ने, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने टेररिस्ट जिनको घोषित किया है, जैसे कि हाफिज सईद, मसूद अजहर और इस प्रकार के तो बहुत सारे लीडर्स पाकिस्तान में हैं, तो इनके ऊपर प्रॉपर फाइनेंशियल सैंक्शंस लगाए जाएं। क्या होता है कि मान लीजिए कि ये जो हाफिज़ सईद हैं उनकी एक टीम है या फिर उनका एक सॉर्ट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है LET, तो आप LET के ऊपर सैंक्शंस लगाएंगे तो यही सारे पैसे जो हैं ये जनरली तो कैश में ही होता है, तो वो फिर एक नया एक let's say LEET नाम की एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन बना लेंगे और ये सारा पैसा उसमें डाइवर्ट कर देंगे। तो दिखाने के लिए पाकिस्तान कहेगा कि देखिए LET जो है उसको बंद कर दिया है, लेकिन रियलिटी में LEET या फिर कोई भी एक दूसरा वर्जन जो है इसका क्रिएट किया जा सकता है। तो ऐसी चीज़ें ना हो, ये पाकिस्तान को मेक श्योर करना पड़ेगा। अब पाकिस्तान ने FATF के बारे में या फिर फॉर्मर पाकिस्तान के जो इंटीरियर मिनिस्टर यानी कि वहाँ के जो होम मिनिस्टर रह चुके हैं रहमान मलिक, रहमान मलिक ने ये बताया कि ये जो FATF है उसको आप द हेग में ले जाइए, वहाँ की जो कोर्ट है वहाँ पर FATF के ऊपर एक केस होना चाहिए, क्योंकि FATF की वजह से पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। पाकिस्तान का तो कहना यह है कि हमें आप इस लिस्ट में रखे ही नहीं, हम इसमें मीन्स हमारे हमारे देश में ऐसा कोई आ, कोई एनवायरनमेंट ही नहीं है, हमारे देश में ऐसी कोई चीज़ ही नहीं हो रही है जिसके बारे में आप हमें 27 पॉइंट्स दे रहे हैं। You know, ये मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि उनका देश जो है वो एक टेरर लॉन्च पैड है। Pakistan has lost 38 billion dollar क्योंकि पाकिस्तान को 2008 से 2015 में ग्रे लिस्ट में रखा गया था, फिर थोड़े टाइम के लिए ये बाहर निकल गया, फिर फिर से 2018 से लेकर आज तक ये फिर से ग्रे लिस्ट में है। तो ये जो पूरा पाकिस्तान का एक टेन्योर रहा है ग्रे लिस्ट में, इसकी वजह से पाकिस्तान को 38 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ, ये कहना है रहमान मलिक का। Mister Player advised Pakistan to complete the remaining tasks by June 2021. June 2021 में ये जो बाकी के तीन पॉइंट्स हैं वो आप ख़त्म कर दीजिए। और जून 2021 इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि you have to keep this thing in mind कि FATF की जो नेक्स्ट मीटिंग होगी इस इश्यू के ऊपर, जो वोटिंग होगा वो जून 2021 में होगा। एक अच्छी बात यह है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कुछ डिस्कशंस चल रही हैं। Director generals of military operations DGMO के बीच में थर्सडे को एक सीज फायर एग्रीमेंट हुआ है, तो this is a good decision. दोनों देशों के लिए अच्छी बात है क्योंकि दोनों देशों के बीच में ना तो पॉलिटिकल, ना तो ट्रेड, ना तो कल्चरल टाइज फिलहाल हैं। ये सारे रिश्ते जो हैं वो टूट गए हैं, तो ये एक अच्छा पॉइंट है।
दूसरी चीज़ ये भी चीज़ सामने आई है कि हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल साहब, वो पाकिस्तान के सीनियर ऑफिशियल्स जिसमें पाकिस्तान के आर्मी चीफ भी शामिल हैं, तो उनके साथ एक डिस्कशन कर रहे हैं, एक बातचीत चल रही है। तो this is point number two. ये दोनों चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव हैं as far as India Pakistan relations are concerned. तो अब देखते हैं आगे इसमें क्या होता है। Moving on to next topic, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप एक रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आपको JCPOA यानी कि joint comprehensive plan of action, जिसको हम फेमसली ईरान न्यूक्लियर डील के नाम से जानते हैं, इसके साथ जुड़ी हुई काफ़ी सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होगी। आपको ये भी पता है कि कब इसकी शुरुआत हुई। मैं डेट्स और ये सारी चीज़ों के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। It's very easy to get dates. आप गूगल करेंगे पाँच मिनट के अंदर आपको ये सारा डेटा मिल जाएगा। लेकिन the most interesting thing is कि कैसे नेगोशिएशंस हुए, uh, उसके बाद क्या क्या अलग अलग माइलस्टोन्स हुए। माइलस्टोन्स यानी कि कहाँ कहाँ पर इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुई या फिर इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई जिसकी वजह से JCPOA जो आज हैं वहाँ तक कैसे पहुँचा, ये सारी प्रोसेस आपको पता होनी चाहिए। अगर नहीं पता है तो आज मैं एक बहुत ही I am not going to go too deep into it, मैं बहुत ही ब्रीफली आपको समझा दूंगा दो तीन मिनट्स में कि ये पूरी चीज़ कैसे हुई थी। अब बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सबसे बड़ा चैलेंज फॉरेन पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई है तो that is JCPOA या, या फिर ईरान न्यूक्लियर डील। ओबामा जो हैं, मिस्टर ओबामा, वो कहते हैं या फिर कहते थे कि उनके कार्यकाल में जब तक वो आठ सालों के लिए वो प्रेसिडेंट रहे, यूएसए में प्रेसिडेंट जो है वो चार सालों के लिए होते हैं, I am sure you would be aware about this fact. तो बारह बाराक ओबामा जो है वो कहते थे कि JCPOA जो है वो उनके कार्यकाल का सबसे बड़ा अगर कोई डिप्लोमेटिक सक्सेस था तो that was JCPOA। Iran और यूएसए के बीच में रिलेशनशिप जो है वो 1979 से पिछले लगभग 40 सालों से, दोनों देशों के 40-42 सालों से रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी ख़राब थे। लेकिन फिर ईरान न्यूक्लियर डील साइन हुई और ये एक बहुत बड़ा सक्सेस था पूरी दुनिया के लिए। ये एक एक you know एक बहुत बड़ी बात थी कि ये JCPOA जो है वो साइन हो गया। फिर डोनाल्ड ट्रंप आए और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने अपने कैंपेन में भी बताया था कि ये JCPOA जो है ये एक तरफा है, ये सारी चीज़ें ईरान के पक्ष में जा रही हैं, ये बिल्कुल गलत है, अगर वो प्रेसिडेंट बनेंगे तो वो JCPOA को रिजेक्ट कर देंगे, ये सारी चीज़ें। और फाइनली वो प्रेसिडेंट बन गए और उसके बाद उन्होंने धड़ाधड़ एक के बाद एक ऐसे स्टेप्स उठाए, यूनिलैटरल स्टेप्स, यूएसए ने कुछ ऐसे स्टेप्स उठाए जिसकी वजह से ये पूरी डील जो है वो हिलडुल गई या फिर जितने भी पॉइंट्स अचीव किए थे ये सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं वो पूरी मेहनत जो है एक हज़ार एक एक लेवल पर आप कह सकते हैं कि सारी चीज़ें जो हैं वो बर्बाद हो गई because of this unilateral action of Donald Trump. अब जैसी पीओए के बारे में एक ब्रीफ देखिए सारी चीज़ें जो डील है वो यूएन के तहत हुई थी, राइट, यूएन के फ्लैग के तहत हुई थी। इसमें आपको पी फाइव देश मिलते हैं, फ्रांस, रशिया, यूएसए, ब्रिटेन और चाइना। पी फाइव यानी कि यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट फाइव मेंबर्स हैं वो तो हैं ही, ऊपर से एक और देश है दैट इज़ जर्मनी, और दूसरी तरफ है ईरान। तो टोटल कितने देश हुए? सिक्स प्लस वन, सेवन देश। और ये सिर्फ सात देशों की बातचीत नहीं थी, अगेन ये सारी चीज़ें यूएन के फ्लैग के तहत हो रही थी, यानी कि ये पूरी दुनिया के लिए एक इम्पोर्टेंट डिस्कशन थी। अब ये जो पी फाइव प्लस वन है ये छह देशों में तीन यूरोपियन देश हैं जिसको आप ई थ्री कह सकते हैं। Of course you have France, UK and Germany. तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। और ये तीनों देश जो हैं ये ये जो ईयू ग्रुप है, फिलहाल ब्रिटेन तो इसमें से बाहर निकल गया, तो यूरोपियन यूनियन जो है इसके तीन पिलर, सबसे इम्पोर्टेंट अगर कोई पिलर्स थे तो ये तीन देश थे। अब फिलहाल दो पिलर्स हैं, that is Germany and France. Okay, तो ये कुछ बेसिक चीज़ें। ट्वेंटी फिफ्टीन में ये डील साइन हुई और फिर मिस्टर ट्रंप आए और उसके बाद चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ख़राब हो गई। तो ये इसकी बेसिक डिटेल्स हैं। Now the US decision was criticized by all other parties to the JCPOA, including the European allies, because Iran was in compliance with its obligations as certified by the International Atomic Energy Agency. जब मिस्टर ट्रंप ने यह डिसीजन लिया कि वो ईरान मीन्स ये जेसीपीओए में से यूएसए को निकाल देंगे, तब जेसीपीओए के बाकी के जो मेंबर्स हैं जिसमें चाइना है, रशिया है, यूरोपियन एलाइज, यूरोपियन तीन देश जो मैंने आपको बताया, ये देशों ने भी यूएसए के डिसीजन की निंदा की, कहा कि ईरान जो भी डील हमने ईरान न्यूक्लियर डील में की थी वो सारे ऑर्डर्स को, सारे पॉइंट्स को ईरान ने फॉलो किया है और ये सारे पॉइंट्स को जे आई ए ई ए ने, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी ने सर्टिफाइड भी किया है कि ईरान ने सारे पॉइंट्स को माना है और फिर भी आप ये डिसीजन ले रहे हैं। इसके बाद बहुत सारे अप्स डाउन्स हुए। अगर आप उन सारे अप डाउन्स के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो ये जो आर्टिकल है राकेश सूद साहब ने लिखा है, आज के द हिंदू न्यूज़पेपर का आर्टिकल है, इसको आप पूरा पढ़ सकते हैं। I am sure ये डिस्कशन के बाद पीपी पीडीएफ को पढ़ने के बाद आप एक बार तो आर्टिकल को पढ़ते ही होंगे, अगर नहीं पढ़ते हैं then I would highly recommend you guys कि आपको जितने भी आर्टिकल्स एटलीस्ट हम डिस्कस करते हैं उन आर्टिकल्स को आपको एक बार तो पढ़ना ही चाहिए। तो बहुत सारे अप डाउन्स हुए और फाइनली जनवरी 2020 में एक बहुत बड़ी बात हुई। जनरल कासिम सुलेमानी, जनरल कासिम सुलेमानी जो हैं वो भारत के लिए जो अजीत डोभाल साहब हैं उतने ही इम्पोर्टेंट व्यक्ति थे ईरान के लिए, और इतने इम्पोर्टेंट व्यक्ति को जनरल कासिम सुलेमानी को यूएसए ने एक एयर स्ट्राइक में मार दिया। और ये एक बहुत बड़ी बात हो गई। ईरान के लोग भी जनरल कासिम सुलेमानी को काफ़ी you know उनके प्रति एक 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 चाहत थी उनकी, एक उनका फ़ैन फॉलोइंग था, तो उनको मार दिया। उसके बाद तेहरान जो है उसने अनाउंस कर दिया कि अब वो जे सी पी ओ ए के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इन सारी चीज़ों को फॉलो नहीं करेगा। उसने बताया कि आई ए ई ए के साथ कोऑपरेशन करेगा, लेकिन जे सी पी ओ ए के पॉइंट्स को अब ईरान नहीं मानेगा। By the end of this 2020 USA ने 80 जितने नए सैंक्शंस लगाए ईरान के ऊपर और uh, 1500 जितने उनके इंडिविजुअल्स और जो कंपनीज हैं उनके ऊपर ये सैंक्शंस लगाए गए। कोविड नाइन्टीन की वजह से ईरान की सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो गई। 1.6 मिलियन जितने इन्फेक्शंस हुए और 60,000 जितने लोग जो हैं वो ईरान में उनकी मृत्यु हुई because of this COVID nineteen. Iran की इकोनॉमी जो है वो भी काफ़ी मीन्स कोविड नाइन्टीन से पहले भी वो माइनस सेवन इसका कॉन्ट्रैक्शन हुआ 2019 में, 2020 में माइनस सिक्स। तो इकोनॉमी की सिचुएशन जितनी बिगड़ती गई उतने उतना ही लोगों के अंदर आक्रोश जो है वो ईरान के हसन रूहानी की सरकार के ऊपर बढ़ता गया। ऊपर से यूएसएस धड़ाधड़ सैंक्शंस लगा रहा था, तो लोग जो हैं उनकी जो आस्था थी गवर्नमेंट के ऊपर ये भी काफ़ी हिल डुलने लगी, यू कैन से। फिर लास्ट नवंबर नवंबर 2020 में मोहसिन फ़खरीज़ादे मोहसिन फ़खरीज़ादे वहाँ के टॉप साइंटिस्ट थे। ऐसा माना जाता है कि जो ईरान में ये जो न्यूक्लियर वेपन्स और न्यूक्लियर प्रोग्राम जो हैं उसके मेन हेड थे, वो सबसे इम्पोर्टेंट व्यक्ति थे, तो उनको भी मार दिया गया। उनके ऊपर एक टेरर अटैक हुआ और माना जाता है कि सीआईए और इसराइल की जो मोसाद है, ये मोसाद और सीआईए ने मिलकर इनकी हत्या कर दी। तो फिर नफ़रत जो है वो बढ़ने लगी और आज तक मिस्टर ट्रंप की पॉलिसी जो थी वो इसराइल और सऊदी अरेबिया को खुश करने के लिए वो ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा रहे थे, ईरान को प्रेशराइज कर रहे थे, ये सारी चीज़ें कर रहे थे, लेकिन ओवरऑल जो बड़ी डील थी उसको नज़रअंदाज कर दिया। दूसरी तरफ ये हुआ कि ये जो ई थ्री है, ई थ्री यानी कि जर्मनी, यूके और फ्रांस, ये तीन देशों ने ये एक प्रॉमिस की थी ईरान को कि एक instrument in support of trade exchange या फिर exchanges, I N S T E S, INSTEX जिसको कहते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा, आपको इस प्रकार के एम सी क्यूज़ पूछे जा सकते हैं। तो ये 2019 में क्रिएट किया गया था और इसमें यह तय किया गया था कि आपने तो जो जे सी पी ओ ए को फॉलो किया है तो हम आपके साथ ट्रेड करेंगे। लेकिन ये ट्रेड जो है वो नहीं हो पाया और इसकी वजह से ईरान काफ़ी नाराज़ हो गया। फिर ईरान में इलेक्शंस होने वाले हैं जून 2021 में। अब हसन रूहानी की जो सरकार है, हसन रूहानी की जो जो टीम है, इसको काफ़ी एक मॉडरेट माना जाता है। ये हॉकिश नहीं है, ये एंटी यूएसए नहीं है, ये इतने एग्रेसिव नहीं है, ये थोड़े सेंसिबल हैं। तो अगर ये सारी चीज़ें इकोनॉमी डाउन जा रही हैं, उनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मर रहे हैं, सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, कोविड नाइन्टीन की रिलीफ नहीं मिल रही है, तो ये सारी चीज़ों की वजह से लोगों की नफ़रत बढ़ेगी हसन रूहानी की तरफ। और अगर जो उनके ऑपोजिशन में है वो लीडर्स अगर इलेक्ट हो गए तो फिर वो भी जे सी पी ओ ए में से निकल जाएंगे। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो चीज़ों को ये 180 डिग्री का टर्न दे और बैक टू नॉर्मल चीज़ों को करने के लिए जो भी चीज़ें कर सकते हैं वो करें, ताकि ईरान के पास नॉर्थ कोरिया की तरह न्यूक्लियर वेपन्स ना आ जाए। रॉबर्ट मैली को यूएसए का एक स्पेशल एनवॉय फॉर ईरान के तहत अपॉइंट किया गया है, तो ये भी एक पॉजिटिव खबर है। वो काफ़ी एक सेंसिबल व्यक्ति माने जाते हैं और ईरान जो है उनकी कस्टडी में जो यूरोप और अमेरिकन नेशनल्स हैं उनको अगर ईरान छोड़ दे तो बातचीत जो है वो आगे बढ़ सकती है। इसके साथ कोविड रिलीफ दी जानी चाहिए और कोवैक्स फैसिलिटी के तहत उनको वैक्सीन्स और ये सारी चीज़ों का सपोर्ट दिया जाए तो लोगों का विश्वास जो है वो जीता जा सकता है। इसके साथ ब्रसेल्स यानी कि यूरोपियन यूनियन एक लंबे टाइम से अपने आप को एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी एक्टर साबित करना चाहता है और ये एक राइट अपॉर्चुनिटी है ईयू और यूके के लिए भी कि वो अपना अपना जो मेटल है उसको प्रूव करें। तब देखते हैं आगे इसमें क्या होता है। फिर एक टॉपिक है master of the roster. Roster, master of the roster का मतलब ये है कि अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और जो रोटा सिस्टम है, जिसको रोटा सिस्टम कहते हैं, रोटा सिस्टम यानी कि रिटेल इंडस्ट्री में ये चीज़ आपको देखने को मिलती है कि एक टीम लीडर होते हैं और टीम लीडर तय करेंगे कि कौन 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 से टीम मेंबर्स जो हैं वो संडेज़ को ऑफ लेंगे, कौन कौन से लोग जो हैं वो मंडेज़ को ऑफ होंगे। हर एक को एक या फिर दो दिन की depending on the company, depending depending on the काम के आपको you know day off मिलता है। तो कौन सा व्यक्ति कौन ऑफ लेगा, तो ये पूरा रोटा जो तैयार करता है, राइट, इस व्यक्ति को, इस सिस्टम को आप मास्टर ऑफ द रोस्टर कहते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में। तो हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनको मास्टर ऑफ द रोस्टर कहा जाता है, क्योंकि कौन सा जज किस पर्टिकुलर केस को संभालेगा ये तय करने का जो प्योर एक पावर है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास रहता है। और इसका दुरुपयोग भी हमने देखा, जैसे कि जो फॉर्मर हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे रंजन गोगोई साहब, तो उनके खिलाफ एक सेक्सुअल हैरासमेंट का जब केस आया तो काफ़ी एक आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि आपके ऊपर एक इल्ज़ाम है और आप ही जज हैं, आप ही तय करेंगे कि आपके ऊपर इल्ज़ाम है वो सही है या गलत। क्या ये लॉजिकल बात है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। तो ये चीज़ हुई थी कि रंजन गोगोई साहब के ऊपर जब एक के मीन्स एक इल्ज़ाम लगाया गया, एक महिला ने लगाया था कि रंजन गोगोई ने उनको सेक्सुअली हरास किया है, तो रंजन गोगोई ही उस बेंच पर बैठे थे, जो जजेस की बेंच है उसमें वही बैठे थे। तो ये जो एक एक्सक्लूसिव पावर है, एक्सक्लूसिव डिस्क्रिशन, कि आपकी विवेक बुद्धि से आप तय करें कि कौन सा, कौन से जज कौन सी बेंच के पार्ट होंगे, तो ये एक पावर ऐसा है जिसकी काफ़ी निंदा होती है। नाउ द थिंग इज़ कि अगर मीन्स एक लंबे टाइम से जुडिशरी ने ये कहा है कि अगर हम तय नहीं करेंगे तो और कौन तय करेगा, और ये जो मास्टर ऑफ रोस्टर वाली चीज़ जो है उससे एग्जीक्यूटिव इंटरफेरेंस यानी कि सरकार का जो इंटरफेरेंस है वो नहीं हो पाता है। तो ये एक सुप्रीम कोर्ट की जो स्वतंत्रता है या फिर जुडिशरी की जो स्वतंत्रता है उसकी, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए मास्टर ऑफ रोस्टर थिंग जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन जस्ट इमेजिन करें इसकी एक दूसरी साइड जो है वो ये भी हो सकती है, आपको सिर्फ एक ही गवर्नमेंट को सिर्फ एक ही जज अपने पक्ष में चाहिए, दैट इज सीजेआई। अगर वो गवर्नमेंट की तरफ एक झुकाव रखते हैं तो फिर जो भी केस है उसमें जो भी व्यक्ति आप रखना चाहे वो रख सकते हैं, इजंट इट? सिर्फ एक ही ऐसी चीज़, एक ही व्यक्ति को आपने फोड़ लिया तो बाकी सारी सिस्टम आपके पक्ष में आ जाएगी। ये भी एक हो सकता है, ये भी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। दूसरी चीज़, बी आर आम्बेडकर साहब ने ये क्लियरली बताया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो भी एक इंसान है, उनके अंदर भी वो सेंटिमेंट्स हैं, उनके अंदर भी वो खामियां हैं, उनके अंदर भी वो एक प्रेजुडाइसेस हैं जो हम सब के अंदर शायद होता है। तो वो कोई भगवान नहीं है या फिर वो कोई ऐसा ही सुपर ह्यूमन बीइंग नहीं है। अगेन अब ये जो हमने स्टार्टिंग में सुपर ह्यूमन बीइंग या फिर सुपर हीरोज़ की बात की, I am not talking about that. अगर हम ये मान लें कि सीजेआई जो हैं वो एक अलग प्रकार के व्यक्ति हैं या फिर प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट्स, ये सारे ये सारे लोग मेरे और आपकी तरह इंसान ही हैं, उनके भी वे सारे इश्यूज़ हैं, वो सारे वे सारे प्रॉब्लम्स हैं जो मेरे और आपके हैं। तो बी आर आम्बेडकर साहब ने ये एक बहुत ही सही बात बताई थी। तो इसका मतलब ये है कि उनके पास ऐसे कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स जो हैं वो नहीं होने चाहिए। Ashok Pandey versus government of India का 2018 का जो केस था उसमें सीजेआई ने ये बता दिया, ये तीन जजेस वाली बेंच जो थी उसने ये बता दिया कि मास्टर ऑफ रोस्टर जो है वो एक सीजेआई का एक्सक्लूसिव पावर है। उसके बाद दो जजेस की बेंच थी शांति भूषण वर्सेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। तो इस पर्टिकुलर केस में 2018 में मास्टर ऑफ रोस्टर जो हैं should be interpreted as the collegium, तो इसको रिजेक्ट कर दिया कि मास्टर ऑफ रोस्टर जो हैं इट्स नॉट कॉलेजियम। कॉलेजियम में जो पांच मेंबर्स होता है it's not that, it's just CJI. तो सीजेआई के एक्स्ट्रा पावर्स जो हैं वो यहाँ पर री एस्टैब्लिश कर दिए, क्लैरिफाई कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। इंदिरा गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थे तब उन्होंने कुछ हाई कोर्ट जजेस के ट्रांसफर्स को ऑर्डर किया था, तो उस टाइम पर सीजे सुप्रीम कोर्ट जो है वो कॉलेजियम सिस्टम को लेकर आया कि अपॉइंटमेंट और ये सारी चीज़ें जो है वो पांच लोग मिलकर तय करेंगे, सीजेआई और फिर चार जो सीनियर सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं वो मिलकर तय करेंगे हाई कोर्ट्स की, और हाई कोर्ट में से कौन सुप्रीम कोर्ट में आएगा, ये सारी चीज़ें। तो इस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट या फिर जुडिशरी जो है वो एक कॉलेजियम सिस्टम को लेकर आई और अपने पास अपने बहुत सारे पावर्स रखें। तो ये अगर जो हमने ये पॉइंट, ये जो एक पॉइंट सच भी हो सकता है, ये प्लेंट सीजेआई वाला जो मैंने आपको बताया कि सिर्फ एक ही व्यक्ति को सरकार ने अपने पक्ष में ले लिया और उसके बाद सारी चीज़ें जो हैं वो सरकार जैसे करे, जैसे चाहे वैसे कर सकती हैं। तो इसको रोकने के लिए दो चीज़ की जा सकती है। एक तो है ये पोस्ट रिटायरमेंट जॉब्स जो हैं, क्योंकि रंजन गोगोई जैसे ही रिटायर हुए उनको डायरेक्टली एक you know select किया गया as an member of parliament in Rajya Sabha. और दूसरी चीज़ जो है कि ये जो प्रिविलेज है मास्टर ऑफ रोस्टर का, जिसमें सीजेआई एलोकेट करते हैं, तो इसको भी थोड़ा सॉर्ट आउट करना होगा। तो पहला जो पॉइंट है ये पोस्ट रिटायरमेंट का, तो इसके लिए कूलिंग ऑफ पीरियड, यानी कि अगर आप रिटायर हुए तो लेट्स से दो सालों तक आपको किसी भी जगह पर अपॉइंट नहीं किया जा सकता। तो ये एक चीज़ की जा सकती है, इसके कुछ बेनिफिट्स हो सकते हैं। दूसरा जो पॉइंट है मास्टर ऑफ रोस्टर वाला, इसके लिए हमें चाहिए थरो डिस्कशन, एक स्टेक होल्डर्स यानी कि सरकार, मैं, आप, फिर जुडिशरी के साथ जुड़े हुए लोग इस पॉइंट्स को डिस्कस कर सकते हैं, कुछ कमिटीज़ बनाई जा सकती है और इसका कोई सॉल्यूशन निकाला जा सकता है। Moving on to next item, financial world के साथ जुड़ी हुई एक इम्पोर्टेंट, आई वोंट से खबर, but I would say it's a sort of article ही है, इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है और एक uh, बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति ने इस आर्टिकल को लिखा है। उनकी पोस्ट में भूल गया, माफ़ कीजिएगा, लेकिन इस आर्टिकल का नाम है F Y I P L I is having the right effect. Economic Times का आर्टिकल है, आप इसको ढूंढ सकते हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। एक प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, तो इसमें बेसिक एक लेमेंस लैंग्वेज में, आम आदमी की भाषा में अगर बात करूं तो जितना आप प्रोडक्शन करेंगे, लेट्स से आप मोबाइल फ़ोन बनाने वाली कंपनी है, तो आप आपने दस मोबाइल फ़ोन बनाए तो फिर आपको उन मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर कुछ इंसेंटिव मिलेगा, सरकार आपको किसी ना किसी प्रकार का डिस्काउंट देगी। ओके, अब जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे उतना आपका डिस्काउंट बढ़ता जाएगा, तो अब ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग होगा हमारे देश में और उतना ही ज़्यादा एक्सपोर्ट होगा। सरकार ने कुछ ट्वेंटी बिलियन डॉलर डिस्ट्रीब्यूट करेगी government of India under this production linked incentive. जितना प्रोडक्शन उतना आपको इंसेंटिव मिलता जाएगा। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि हमारे देश में मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ेगा, इसी के साथ साथ हम एक्सपोर्ट्स भी ज़्यादा कर पाएंगे, फॉरेन कंपनीज का इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा आएगा भारत में, क्योंकि कोई फॉरेन कंपनी अगर हमारे देश में आने के बारे में सोच रही है तो उनको पता चलेगा कि चलो उनको चार परसेंट, तीन परसेंट, छः परसेंट जितना इंसेंटिव मिल रहा है, सौ रुपये के ऊपर उनको लेट्स से छः रुपये वापस मिल रहे हैं, तो ये तो उनका प्रॉफिट ही हो गया ना। तो इस प्रकार से फॉरेन कंपनीज भी हमारे देश में आने के बारे में सोचेगी और जो कंपनीज यहाँ पर हैं वो उनका एक्सपांशन दूसरे और ज़्यादा यूनिट्स या फिर मैन्युफैक्चरिंग को और ज़्यादा करने के बारे में सोचेगी। जॉब, नई जॉब्स भी जनरेट होगी और सरकार का भी रेवेन्यू इंक्रीज होगा। ये बताया जा रहा है कि आने वाले पाँच सालों में सरकार को सिर्फ मोबाइल और टेलीकॉम इक्विपमेंट से 65,000 करोड़ रुपीस जितना जीएसटी मिलेगा। गवर्नमेंट ने जुलाई 2020 में मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग, फिर ड्रग्स जो हैं यानी कि दवाइयाँ, मेडिकल डिवाइसेस के लिए 51,311 करोड़ रुपीस पाँच सालों के लिए इतना फाइनेंशियल आउट आउटले रखा है कि इतना इतने पैसे जो हैं वो इन सेक्टर्स को मिलेंगे इंसेंटिव के तौर पर। और लास्ट नवंबर सरकार ने और 10 सेक्टर्स को इसमें ऐड कर दिया, जिसमें टेक्सटाइल हैं, मोबाइल हैं, वाइट गुड्स हैं, फूड प्रोसेसिंग, फिर battery battery cell technology products, दूसरे technological products, solar photovoltaic module, automotive sector, इन सारे सेक्टर्स को ऐड किया और इनके लिए one lakh forty five thousand nine hundred and eighty crore rupees allocate किए गए। इंक्रीमेंटल सेल्स के ऊपर आपको ईयर बाय ईयर जो है फोर टू सिक्स परसेंट जितना इंसेंटिव मिलता रहेगा। और जैसे मैंने बताया कि एफडीआई भी काफ़ी सारी इसकी वजह से आएगी, विस्ट्रॉन, फिर फॉक्सकॉन है, पेगाट्रॉन, सैमसंग यहाँ पर स्मार्ट वॉचेस बनाने वाला है, स्मार्ट वॉचेस के लिए 5000 करोड़ रुपीस या फिर वेरेबल डिवाइसेस के लिए 5000 करोड़ रुपीस का पीएलआई अनाउंस किया गया है। सैमसंग यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बनाएगी, अमेज़ोन यहाँ पर ख़ास प्रकार के टीवी बनाना चाहता है और ये सारी चीज़ों की वजह से भारत जो है वो ग्लोबल सप्लाई चेन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाएगा। ये सारी चीज़ें होगी कहाँ पर? स्टेट लेवल पर। तो स्टेट लेवल रिफॉर्म्स की भी काफ़ी आवश्यकता है और स्टेट्स भी काफ़ी पॉजिटिव तरीके से पीएलआई स्कीम को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो इन्वेस्टमेंट और मैन्युफैक्चरिंग का जो एक फ्यूचर है भारत में वो एक अच्छी दिशा में जा रहा है। तो पीएलआई जो है ये ओवरऑल एक सक्सेस है। यह है कुछ news items dear friends, please PDF को डाउनलोड करने के बाद इनको देख लीजिएगा। And I will see you tomorrow. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।